नमस्कार दोस्तों, वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। टॉप 50 MCQ Indian polity से हैं, तो बने रहिए अंत तक। और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले हर नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। ठीक है, हमारे अन्य वीडियो के लिए डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक दी हुई है, आप वहां जाके हमारे दूसरे वीडियो देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत परामर्श ले सकते हैं? ऑप्शन है, ऑप्शन ए अनुच्छेद 123, ऑप्शन बी अनुच्छेद 352, ऑप्शन सी अनुच्छेद 312, ऑप्शन डी अनुच्छेद 143। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में। आप ये वीडियो जब भी देखें सही उत्तर कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए 10 सेकंड लीजिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन डी अनुच्छेद 143। ठीक है, अनुच्छेद 143 के अंतर्गत राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श ले सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय अपने द्वारा सुनाए गए किसी निर्णय या आदेश का पुनरावलोकन कर सकता है। यह व्यवस्था संविधान के किस अनुच्छेद में उपबंधित है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 129, ऑप्शन बी अनुच्छेद 139, ऑप्शन सी अनुच्छेद 137, ऑप्शन डी अनुच्छेद 143। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 137। सर्वोच्च न्यायालय अपने द्वारा सुनाए गए किसी निर्णय या आदेश का पुनरावलोकन कर सकता है। यह व्यवस्था अनुच्छेद 137 में उपबंधित है। ओके, अगला क्वेश्चन, संविधान के किसी संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था की गई है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा विनिश्चित विधि भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालयों पर आबद्ध कर होगी? ओके, ऑप्शन ए अनुच्छेद 141, ऑप्शन बी अनुच्छेद 142, ऑप्शन सी अनुच्छेद 143, ऑप्शन डी अनुच्छेद 144। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर क्या है। सही उत्तर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 141। अनुच्छेद 141 में यह व्यवस्था की गई है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा विनिश्चित विधि भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर सभी न्यायालयों पर आबद्ध कर होगी। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान में सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान की गई है, जिसका आधार है ऑप्शन ए अनुच्छेद 13, ऑप्शन बी अनुच्छेद 32, ऑप्शन सी अनुच्छेद 226, ऑप्शन डी अनुच्छेद 368। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 32। अनुच्छेद 32 भारतीय संविधान में सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय को न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्रदान करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अधीनस्थ न्यायालय या जिला न्यायालय का प्रावधान किया गया है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 231, ऑप्शन बी अनुच्छेद अनुच्छेद 233, ऑप्शन सी अनुच्छेद 131, ऑप्शन डी अनुच्छेद 143। चलिए 10 सेकंड लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है।
चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 233। संविधान के अनुच्छेद 233 के अंतर्गत अधीनस्थ न्यायालय या जिला न्यायालय का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन, संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद या राज्य विधानपालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों या कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करती है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 13, ऑप्शन बी अनुच्छेद 32, ऑप्शन सी अनुच्छेद 245, ऑप्शन डी अनुच्छेद 326। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 245। ओके, अनुच्छेद 245 संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद राज्य विधानपालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करती है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, किस अनुच्छेद के तहत अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास हैं? ऑप्शन ए अनुच्छेद 245, ऑप्शन बी अनुच्छेद 246, ऑप्शन सी अनुच्छेद 247, ऑप्शन डी अनुच्छेद 248। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन डी अनुच्छेद 248। अनुच्छेद 248 के तहत अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, राज्यों द्वारा प्रार्थना करने पर भारत की संसद उन राज्यों के लिए किस अनुच्छेद के अंतर्गत कानून बना सकती है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 251, ऑप्शन बी अनुच्छेद 252, ऑप्शन सी अनुच्छेद 253, ऑप्शन डी अनुच्छेद 254। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है।
चलिए देखते हैं। सही उत्तर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 252। अनुच्छेद 252 के अंतर्गत राज्यों द्वारा प्रार्थना करने पर भारत की संसद उनके लिए, उन राज्यों के लिए कानून बना सकती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के विषय में संबंध में विधि बनाने की शक्ति प्रदान करता है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 115, ऑप्शन बी अनुच्छेद 116, ऑप्शन सी अनुच्छेद 226, ऑप्शन डी अनुच्छेद 249। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन डी अनुच्छेद 249। अनुच्छेद 249 के अंतर्गत संसद को राज्य सूची के विषय या संबंध में विधि बनाने की शक्ति प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को लागू करने के लिए विधि निर्माण करने की शक्ति प्रदान करता है? ऑप्शन है ऑप्शन ए अनुच्छेद 249, ऑप्शन बी अनुच्छेद 250, ऑप्शन सी अनुच्छेद 252, ऑप्शन डी अनुच्छेद 253। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन डी अनुच्छेद 253। अनुच्छेद 253 के अंतर्गत संसद को अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को लागू करने के लिए विधि निर्माण करने की शक्ति प्रदान करता है। <coughs> सॉरी, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। संविधान का कौन सा अनुच्छेद मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में आधारभूत नियम निर्धारित करता है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 26, ऑप्शन बी अनुच्छेद 32, ऑप्शन सी अनुच्छेद 75, ऑप्शन डी अनुच्छेद 356। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 75। अनुच्छेद 75 मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में आधारभूत नियम निर्धारित करता है। अगला क्वेश्चन, भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 53, ऑप्शन बी अनुच्छेद 63, ऑप्शन सी अनुच्छेद 76, ऑप्शन डी अनुच्छेद 79। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 76। ठीक है, महान्यायवादी की नियुक्ति से संबंधित अनुच्छेद है अनुच्छेद 76। ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, कौन सा अनुच्छेद संसद के दो अधिवेशनों के बीच 6 माह के अंतराल की अनिवार्यता का उल्लेख करता है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 81, ऑप्शन बी अनुच्छेद 82, ऑप्शन सी अनुच्छेद 83, ऑप्शन डी अनुच्छेद 85। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन डी अनुच्छेद 85। अनुच्छेद 85 संसद के दो अधिवेशनों के बीच 6 माह के अंतराल की अनिवार्यता का उल्लेख करता है। ऑप्शन डी सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकते हैं? ऑप्शन ए अनुच्छेद 85, ऑप्शन बी अनुच्छेद 95, ऑप्शन सी अनुच्छेद 356, ऑप्शन डी अनुच्छेद 365। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखेंगे सही उत्तर क्या है।
चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 85। अनुच्छेद 85 राष्ट्रपति संविधान अनुच्छेद 85 के अंतर्गत राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकते हैं। ओके, ऑप्शन ए सही उत्तर है। ठीक है, आप फिर से देख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संसद की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 106, ऑप्शन बी अनुच्छेद 108, ऑप्शन सी अनुच्छेद 110, ऑप्शन डी अनुच्छेद 112। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 108। अनुच्छेद 108 द्वारा संसद की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है। ठीक है, ऑप्शन बी सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, लोकसभा एवं राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन के विषय में प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 105, ऑप्शन बी अनुच्छेद 108, ऑप्शन सी अनुच्छेद 110, ऑप्शन डी अनुच्छेद 85। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं। सही उत्तर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 108। अनुच्छेद 108 लोकसभा एवं राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन के विषय में प्रावधान संविधान में किया गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 103, ऑप्शन बी अनुच्छेद 109, ऑप्शन सी अनुच्छेद 110, ऑप्शन डी अनुच्छेद 124। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है।
चलिए देखते हैं। सही उत्तर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 110। सॉरी, अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के संचित कोष से संबंधित है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 112, 29, अनुच्छेद बी सॉरी ऑप्शन बी अनुच्छेद 146(3), ऑप्शन सी अनुच्छेद 148(6), ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। चलिए 10 सेकंड लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। अनुच्छेद 112, 29, अनुच्छेद 146(3), अनुच्छेद 148(6) भारत के संचित कोष से संबंधित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति में अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 74, ऑप्शन बी अनुच्छेद 78, ऑप्शन सी अनुच्छेद 123, ऑप्शन डी अनुच्छेद 124(2)। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर है सॉरी अनुच्छेद 123। अनुच्छेद 123 भारत के राष्ट्रपति में अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाए जाने का प्रावधान है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 256, ऑप्शन बी अनुच्छेद 151, ऑप्शन सी अनुच्छेद 124, ऑप्शन डी अनुच्छेद 111। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है।
चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 124। संविधान के अनुच्छेद 124 में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पर महाभियोग चलाए जाने का प्राविधान है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 74, ऑप्शन बी अनुच्छेद 61, ऑप्शन सी अनुच्छेद 54, ऑप्शन डी अनुच्छेद 32। ठीक है, चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं, सही उत्तर है ऑप्शन डी अनुच्छेद 32। अनुच्छेद 32 के अंतर्गत भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 33 से 46 तक, ऑप्शन बी अनुच्छेद 34 से 48 तक, अनुच्छेद 36 से 51 तक, ऑप्शन डी अनुच्छेद 37 से 52 तक। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं, सही उत्तर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 36 से 51 तक। ठीक है, तो संविधान के अनुच्छेद 36 से 51 तक नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 31, ऑप्शन बी अनुच्छेद 39, ऑप्शन सी अनुच्छेद 49, ऑप्शन डी अनुच्छेद 51। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है।
चलिए देखते हैं। सही उत्तर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 39। अनुच्छेद 39 के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा वर्णित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देशन कर देता है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 51, ऑप्शन बी अनुच्छेद 32, ऑप्शन सी अनुच्छेद 37, ऑप्शन डी अनुच्छेद 40। ठीक है, चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं। सही उत्तर है ऑप्शन डी अनुच्छेद 40। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 40 राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है। ठीक, अगला क्वेश्चन, 42वें संशोधन द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 51, ऑप्शन बी अनुच्छेद 51A, option C अनुच्छेद 29B, option D अनुच्छेद अनुच्छेद 39C। ठीक है, चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 51A। ठीक है, अनुच्छेद 42वें संशोधन द्वारा संविधान के अनुच्छेद 51A में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है। अगला क्वेश्चन, संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, जिनका प्रयोग वह स्वयं या अपने अधिकारियों के द्वारा करेंगे, किसके अनुसार है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 51, ऑप्शन बी अनुच्छेद 52, ऑप्शन सी अनुच्छेद 53, ऑप्शन डी अनुच्छेद 54। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर क्या है, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है।
चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है अनुच्छेद 53, ऑप्शन सी सही उत्तर है। संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, जिनका प्रयोग वह स्वयं या अपने अधिकारियों के द्वारा करेंगे। अनुच्छेद 53 में दिया गया है। ठीक है, ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? ऑप्शन है ऑप्शन ए अनुच्छेद 61, ऑप्शन बी अनुच्छेद 75, ऑप्शन सी अनुच्छेद 76, ऑप्शन डी अनुच्छेद 85। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं। सही उत्तर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 61। अनुच्छेद 61 के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है। ऑप्शन ए सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान किया गया है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 52, ऑप्शन बी अनुच्छेद 53, ऑप्शन सी अनुच्छेद 63, ऑप्शन डी अनुच्छेद 76। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं। सही उत्तर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 63। अनुच्छेद 63 में उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन, ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी हैं? ऑप्शन है ऑप्शन ए अनुच्छेद 73, ऑप्शन बी अनुच्छेद 74, ऑप्शन सी अनुच्छेद 75, ऑप्शन डी अनुच्छेद 76। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है।
चलिए देखते हैं। सही उत्तर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 75। संविधान के अनुच्छेद 75 के अंतर्गत मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी हैं। अगला क्वेश्चन, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान के कुल कितने अनुच्छेद एवं अनुसूचियां हैं? ऑप्शन ए 378 अनुच्छेद 7 अनुसूचियां, ऑप्शन बी 390 अनुच्छेद 7 अनुसूचियां, ऑप्शन सी 398 अनुच्छेद 8 अनुसूचियां, ऑप्शन डी 395 अनुच्छेद 8 अनुसूचियां। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन डी 395 अनुच्छेद 8 अनुसूचियां। संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में 395 अनुच्छेद 8 अनुसूचियां थी। ठीक है, ऑप्शन डी सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, वर्तमान समय में भारतीय संविधान में गणना की दृष्टि से कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? ऑप्शन ए 390 अनुच्छेद 5 अनुसूचियां, ऑप्शन बी 395 अनुच्छेद 12 अनुसूचियां, ऑप्शन सी 395 अनुच्छेद 10 अनुसूचियां, ऑप्शन डी 448 अनुच्छेद 12 अनुसूचियां। ठीक है, चलिए 10 सेकंड लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं। सही उत्तर है ऑप्शन डी 448 अनुच्छेद 12 अनुसूचियां। वर्तमान समय में भारतीय संविधान की गणना की दृष्टि से 448 अनुच्छेद 12 अनुसूचियां हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, वर्तमान समय में भारतीय संविधान में धाराओं की कुल संख्या है? ऑप्शन ए 356, option B 395, option C 404, option D इनमें से कोई नहीं। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन बी 395। वर्तमान समय में भारतीय संविधान में धाराओं की कुल संख्या 395 है। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित है कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ होगा? ऑप्शन ए अनुच्छेद 1, ऑप्शन बी अनुच्छेद 2, ऑप्शन सी अनुच्छेद 3, ऑप्शन डी अनुच्छेद 4। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 1। अनुच्छेद में 1 में यह अंकित है कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ होगा। ओके, अगला क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत को क्या कहा गया था? सॉरी, संविधान के अनुच्छेद 1 में भारत को क्या कहा गया है? ऑप्शन ए परिसंघ, ऑप्शन बी महासंघ, ऑप्शन सी परिसंघ प्रबल एकात्मक आधार के साथ, ऑप्शन डी राज्यों का संघ। चलिए 10 सेकंड लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन डी राज्यों का संघ। ठीक है, संविधान के अनुच्छेद 1 में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 1 से 5, ऑप्शन बी अनुच्छेद 5 से 11, ऑप्शन सी अनुच्छेद 12 से 35, ऑप्शन डी अनुच्छेद 36 से 51। चलिए 10 सेकंड का समय दीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 5 से 11। अनुच्छेद 5 से 11 में नागरिकता संबंधी प्रावधान है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्न में से किन अनुच्छेदों द्वारा भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता प्रदान करता है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 12 से 35 तक द्वारा, ऑप्शन बी अनुच्छेद 12 से 30 तक द्वारा, ऑप्शन सी अनुच्छेद 15 से 35 तक द्वारा, ऑप्शन डी अनुच्छेद 14 से 32 तक द्वारा। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं। सही उत्तर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 12 से 35 तक। अनुच्छेद 12 से 35 तक द्वारा भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता प्रदान करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, नौकरियों तथा शैक्षणिक संस्थाओं में समाज के कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार को संविधान का कौन सा अनुच्छेद अधिकार प्रदान करता है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 14, ऑप्शन बी अनुच्छेद 16, ऑप्शन सी अनुच्छेद 17, ऑप्शन डी अनुच्छेद 23। ठीक है, चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं। सही उत्तर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 16। अनुच्छेद 16 नौकरियों और शैक्षणिक संस्थाओं में समाज के कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार को अधिकार प्रदान करता है। ऑप्शन बी सही उत्तर है।
चलिए अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है तथा किसी भी रूप में इसके आचरण का निषेध करता है? ठीक, ऑप्शन ए अनुच्छेद 15, ऑप्शन बी अनुच्छेद 16, ऑप्शन सी अनुच्छेद 17, ऑप्शन डी अनुच्छेद 18। चलिए आप प्रश्न दोबारा पढ़ लीजिए, 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन सी अनुच्छेद 17। अनुच्छेद 17 अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है तथा किसी भी रूप में इसके आचरण का निषेध करता है। ठीक है, ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 50A, option B अनुच्छेद 51A, option C अनुच्छेद 49A, option D अनुच्छेद 52A। ठीक है, चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन बी अनुच्छेद 51A। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 51A में मौलिक कर्तव्यों की चर्चा की गई है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 52, ऑप्शन बी अनुच्छेद 54, ऑप्शन सी अनुच्छेद 55, ऑप्शन डी अनुच्छेद 57। चलिए 10 सेकंड लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन डी अनुच्छेद 57। अनुच्छेद 57 राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है। ऑप्शन डी सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी दी गई है?
ऑप्शन ए अनुच्छेद 19, ऑप्शन बी अनुच्छेद 20, ऑप्शन सी अनुच्छेद 21, ऑप्शन डी अनुच्छेद 22। चलिए 10 सेकंड लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 19। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 के अंतर्गत भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी दी गई है। ठीक है, ऑप्शन ए सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 14, ऑप्शन बी अनुच्छेद 25, ऑप्शन सी अनुच्छेद 21A, option D अनुच्छेद 19(1)। ओके, चलिए 10 सेकंड लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर। चलिए देखते हैं सही उत्तर है अनुच्छेद 19(1)। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19(1) में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है। अगला क्वेश्चन, मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 17, ऑप्शन बी अनुच्छेद 19, ऑप्शन सी अनुच्छेद 23, ऑप्शन डी अनुच्छेद 24। चलिए 10 सेकंड लीजिए, सोचिए सही उत्तर, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन डी अनुच्छेद 24। मौलिक अधिकार के अंतर्गत अनुच्छेद 24 बच्चों के शोषण से संबंधित है। ठीक है, ऑप्शन डी सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हित के संरक्षण की व्यवस्था की गई है? ऑप्शन ए अनुच्छेद 32, ऑप्शन बी अनुच्छेद 29, ऑप्शन सी अनुच्छेद 19, ऑप्शन डी अनुच्छेद 14। चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर, फिर देखेंगे सही उत्तर क्या है।
चलिए देखते हैं। सही उत्तर है अनुच्छेद ऑप्शन बी अनुच्छेद 29। ठीक है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 29 में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था की गई है। ऑप्शन बी सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? Option A Sardar Patel, option B doctor B R Ambedkar, option C Alladi Krishnaswamy Iyer, option D Pandit Jawaharlal Nehru. चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए सही उत्तर के बारे में, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन डी पंडित जवाहरलाल नेहरू। भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप या मसविदा समिति के अध्यक्ष थे? Option A doctor Rajendra Prasad, option B Jawaharlal Nehru, option C doctor B R Ambedkar, option D Purushottam Das Tandon. ठीक है, चलिए 10 सेकंड लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं। सही उत्तर है डॉक्टर BR Ambedkar. ठीक है, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप मसविदा समिति के अध्यक्ष थे doctor B R Ambedkar. Option C सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन, संविधान सभा में सभी निर्णय किस आधार पर लिए गए? ऑप्शन ए एकता और अखंडता, ऑप्शन बी बहुमत, ऑप्शन सी सर्वसम्मति, ऑप्शन डी सहमति और समायोजना। चलिए 10 सेकंड लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है।
चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन डी सहमति और समायोजना। संविधान सभा में सभी निर्णय सहमति और समायोजना के आधार पर लिए गए। ओके, अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? Option A 10, option B 12, option C 13, option D 14, sorry option D 15। ठीक है, चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन डी 15। भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या 15 थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। संविधान निर्मात्री सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष थे? Option A J.B. Kripalani, option B K.M. Munshi, option C doctor B.R. Ambedkar, option D Pandit Jawaharlal Nehru. ठीक है, चलिए 10 सेकंड का समय लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन ए J.B. Kripalani. संविधान निर्मात्री सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष J.B. Kripalani थे। ठीक, अगला क्वेश्चन, संविधान पांडुलेखन समिति का निम्न में से कौन सदस्य नहीं था? Option A Mohammad Saadulla, option B K.M. Munshi, option C A.K. Iyer, option D Jawaharlal Nehru. चलिए 10 सेकंड लीजिए, सोचिए, फिर देखते हैं सही उत्तर क्या है। चलिए देखते हैं सही उत्तर। सही उत्तर है ऑप्शन डी जवाहरलाल नेहरू। संविधान पांडुलेखन समिति का जवाहरलाल नेहरू सदस्य नहीं थे। ठीक है, चलिए तो पूरे हुए इस वीडियो के 50 क्वेश्चन। ठीक है, और अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले हर नए वीडियो की अपडेट आपके लिए अपडेट मिलती रहे आपको। और ठीक है, हमारे दूसरे वीडियो के लिए चैनल के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जाके हमारे दूसरे वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।